हेलो फ्रेंड्स, मैं सौरभ झा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes पे। आज हम लोग रेलवे ग्रुप डी और रेलवे एनटीपीसी के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए रेलवे के एग्जाम्स में बार-बार पूछे जाने वाले साइंस और स्टैटिक जीके के कुछ महत्वपूर्ण सवालों को देखेंगे और साथ ही साथ उनसे जुड़े संभावित प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो रेलवे ग्रुप डी और रेलवे एनटीपीसी के एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। तो आप सभी से अनुरोध करेंगे कि आप क्लास को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि अधिक से अधिक बच्चे क्लास में उपस्थित होकर क्लास का लाभ उठा सकें। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं हमारा पहला सवाल। Which of the following is not a part of the human alimentary canal? निम्न में से कौन सा भाग जो है वो मानव आहार नली का भाग नहीं है? तो कमेंट कीजिएगा, मानव आहार नली का भाग नहीं है। इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो मानव आहार नली का भाग नहीं है? तो आप जानते हैं कि मनुष्य या किसी भी कशेरुकी जंतु का आहार नाल जो होता है वो एक लंबी कुंडलित नलिका होता है जो मुख से शुरू होते हुए गुद्दा तक समाप्त होता है। और आहार नली का कुछ भाग होता है जैसे कि मुख गुहा यानी बकल कैविटी, ग्रास नली यानी ओइसोफेगस, अमाशय यानी स्टोमक और आंत यानी इंटेस्टाइन। ठीक है, तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। तो याद रखिएगा आहार नली का भाग कौन कौन सा होता है? तो मुख गुहा, पित्ताशय, बड़ी आंत, छोटी आंत यानी मुख गुहा, ओइसोफेगस, स्टोमक और इंटेस्टाइन आहार नली का मुख्य भाग होता है। और आहार नली का पहला भाग कौन सा होगा? तो मुख गुहा आहार नली का पहला भाग होगा, ये आप याद रखिएगा। और मुख गुहा में आप जानते हैं कि जीभ और दांत होता है। तो ये जो मुख गुहा देख रहे हैं इसमें क्या होता है? जीभ और दांत होता है। तो जीभ से आपका सवाल पूछ देता है, ध्यान दीजिएगा, सवाल थोड़ा नीचे बताएंगे क्योंकि वहां स्पेस कम है। आपसे पूछेगा कि मीठे स्वाद का अनुभव जीभ के किस भाग से होता है? तो कमेंट कीजिएगा जीभ के किस भाग से मीठा स्वाद का अनुभव होता है। तो याद रखिएगा, ठीक है, जीभ के अग्रभाग से, जीभ के अग्रभाग से किस प्रकार का स्वाद का अनुभव होता है? कमेंट कीजिएगा जीभ के अग्रभाग से। तो याद रखेंगे जीभ के अग्रभाग से और जीभ के पश्च भाग से अलग अलग स्वाद का अनुभव होता है, आपको पता होगा। तो कमेंट कीजिएगा जीभ के अग्रभाग से और पश्च भाग से कैसा स्वाद होता है, पता चलता है। तो जीभ के अग्रभाग से मीठा स्वाद, याद रखिएगा जीभ के अग्रभाग से मीठा स्वाद, लेट से लिखें तो ताकि आप थोड़ा सा आंसर कमेंट करें। तो मीठा स्वाद का अनुभव कहाँ से पता चलता है? तो जीभ के अग्रभाग से मीठा स्वाद का पता चलता है, ये आप याद रखिएगा। और अगर आपसे पूछेगा जीभ के पश्च भाग से किस प्रकार का स्वाद पता चलता है, तो कड़वा स्वाद। तो कड़वा स्वाद जो होता है ये आप याद रखिएगा, कड़वा स्वाद का पता जीभ के पश्च भाग से होता है। ठीक है, और जीभ के जो याद रखिएगा बगल के भाग जो होते हैं वहां से आपको खट्टे स्वाद का अनुभव होगा, ठीक है। तो याद रखिएगा जीभ के अग्रभाग से मीठे स्वाद, पश्च भाग यानी कंठ के निकट के भाग जो होते हैं वहां से कड़वे स्वाद का तथा बगल के भाग से खट्टे स्वाद का अनुभव होता है, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। तो ये दोनों जनरली इंपॉर्टेंट आपका बनेगा। इसके अलावा आपसे पूछ सकता है, आप जानते हैं कि मनुष्य में जो दांत होता है, ठीक है, तो चार प्रकार का दांत होता है जनरली। तो कौन कौन सा दांत होता है, तो इंसीजर, कैनाइन, है ना, प्रीमोलर, मोलर, ये आप याद रखिएगा कि चार प्रकार के दांत पाए जाते हैं, ठीक है। जबरे में प्रत्येक और दो इंसीजर, एक रदनक मतलब एक कैनाइन, दो प्रीमोलर, तीन मोलर पाए जाते हैं। और इसी प्रकार से आप जानते हैं कि टोटल कितना होता है, बत्तीस होता है, ये आप याद रखिएगा। और मिल्की टूथ कितना होता है, दूध का दांत कितना होता है, तो आप जानते हैं कि बीस दांत ऐसा होता है जो दूध का दांत होता है, याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ से आपसे सवाल पूछ सकता है कि फार्नेक्स कहाँ पाया जाता है, ग्रसनी कहाँ पाया जाता है, तो मुख गुहा का पिछला भाग जो होता है वो ग्रसनी कहलाता है, ये आप याद रखिएगा। और आप जानते हैं कि हमारे शरीर का सबसे मजबूत पार्ट अगर आपसे पूछेगा तो आप जानते हैं कि दांत का ऊपरी हिस्सा या शिखर इनेमल का बना होता है, जो दांत को क्या करता है, सुरक्षा प्रदान करता है, और यह हमारे शरीर का सबसे कठोर भाग होता है। तो याद रखिएगा, ठीक है, कि इनेमल जो है मानव शरीर में सबसे कठोर भाग है, है ना, याद रखिएगा। तो याद रखेंगे इंपॉर्टेंट सवाल। आप देखिए ग्रास नली से आपसे पूछ सकता है, ग्रास नली से कि ग्रास नली क्या है, ठीक है, तो इसोफेगस क्या होता है, तो आप याद रखिएगा मुख गुहा से लार से सना हुआ भोजन निगल कर द्वार के द्वारा ग्रास नली में पहुंचता है। और ग्रास नली एक लंबा नली होता है जो आमाशय में खुलता है और इसकी दीवार पेशीय तथा संकुचनशील होती है, यह आप याद रखिएगा, ठीक है। और ग्रास नली से भोजन होता है आपका कहाँ जाता है, तो स्टोमक में जाता है, यानी ग्रास नली से होते हुए भोजन जो होता है वो आमाशय स्टोमक में जाता है, यह आप याद रखिएगा, ठीक है। और आमाशय में क्या होता है, तो आप जानते हैं कि हमारा जो स्टोमक होता है उसमें एच सी एल एसिड होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है। तो एच सी एल कहाँ पे होता है, ये आप याद रखिएगा, हाइड्रोक्लोरिक एसिड आमाशय में पाया जाता है, जो भोजन को पचाने में और जो भोज-, जो पेट के अंदर जीवाणु है उनको मारने में मदद करता है। तो याद रखिएगा हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ठीक है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड जीवाणु नाशक की तरह कार्य करता है जो हमारे स्टोमक में पाया जाता है और साथ ही साथ भोजन के साथ आने वाले जीवाणुओं को नष्ट करता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पे और भी सवाल पूछ सकता है कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल निष्क्रिय पेरिस नोजेन की सक्रिय पेप्सिन नामक एंजाइम में परिवर्तित कर देता है, यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो है वो आपका पेरिसनोजेन की सक्रिय पेप्सिन नामक एंजाइम को कन्वर्ट करता है, ये भी याद रखिएगा। इसके अलावा आपसे पूछ सकता है कि आंत से सवाल पूछ सकता है, आंत कितने प्रकार का होता है, तो दो प्रकार का, छोटी आंत और बड़ी आंत, है ना। तो बड़ी आंत से हम क्या जानते हैं कि छोटी आंत आहार नाल का अगला भाग बड़ी आंत में खुलता है और बड़ी आंत भी दो भागों में विभक्त होता है, एक कोलोन होता है, दूसरा रेक्टम होता है, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। समझ में आया? चलिए अब अगला सवाल देखते हैं। तो ये सवाल आप याद रखिएगा। सवाल क्या था कि मुख गुहा पित्ताशय, बड़ी आंत, ये क्या है? आहार नाल का भाग है। और कौन सा नहीं है? तो वायु कोशिका आहार नाल का भाग नहीं है, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। तो एक बार फटाफट क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि बाकी बच्चे भी क्लास को देख सकें और क्लास में लाभ उठा सके क्लास का। यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिया है बहुत अच्छा, गॉल ब्लैडर। गॉल ब्लैडर क्या होता है? पित्ताशय होता है। तो पित्ताशय नाशपाती के आकार की एक थैली होती है। अगर आपसे पित्ताशय के बारे में पूछेगा तो पित्ताशय क्या होता है? नाशपाती के आकार का एक थैली होता है और यह यकृत के नीचे होता है। पित्त नलिका यानी बाइल डक्ट यकृत से जुड़ा होता है। यकृत में जो पित्त बनता है वह पित्त नलिका के माध्यम से पक्वाशय में आ जाता है, ठीक है, ये आप याद रखिए। और पित्त क्या होता है, बाइल क्या होता है आप जानते हैं। बाइल पीले रंग का क्षारीय द्रव होता है। बाइल क्या होता है, बाइल से पूछेगा तो बाइल याद रखिएगा पीले रंग का हल्का क्षारीय द्रव होता है। ये क्या सा द्रव होता है? तो बाइल जो होता है ये क्षारीय द्रव होता है। और इसका पीएच मान पूछ देगा तो पीएच मान कितना होता है? तो याद रखिएगा बाइल का पीएच मान 7.7 होता है, ठीक है। तो बाइल का पीएच मान 7.7 होता है। यह हल्का क्षारीय होता है, इसमें 90% के आसपास जल होता है, ठीक है। बाकी पित्तवर्णक, पित्त लवण, कोलेस्ट्रॉल, वसा, ये सब होता है, ठीक है। और पित्त में कोई एंजाइम नहीं पाया जाता है, इसकी प्रकृति क्षारीय होती है, ये आप याद रखिएगा। और पित्त भोजन के साथ आए हानिकारक जीवाणुओं को भी नष्ट करता है। पित्त में उपस्थित अकार्बनिक लवण अमाशय से आए भोजन का माध्यम क्षारीय कर देते हैं, जिससे कि पेनक्रियाटिक जूस क्रिया कर सके, ठीक है। तो ये सब आप याद रखिएगा। और पित्त अनेक उत्सर्जी एवं विषैले पदार्थों एवं धातुओं के उत्सर्जन का कार्य करता है। यह वसा के अवशोषण में भी सहायता करता है। विटामिन के तथा वस, वसाओं में अन्य विटामिनों के अवशोषण में सहायक होता है विटामिन के, याद रखिएगा। और यह याद रखिएगा कि यदि यकृत कोशिकाएं रुधिर से बिलिरुबिन लेना बंद कर दे तो रुधिर द्वारा संपूर्ण शरीर में बिलिरुबिन फैल जाता है और इसी क्रिया को जॉन्डिस या पीलिया कहा जाता है, ठीक है। तो ये सवाल आप याद रखिएगा, एग्जाम में पूछ सकता है। तो फटाफट क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगला सवाल है, which of the following is the prime minister of Israel as of February 2018? फरवरी 2018 के अनुसार कौन इजराइल के प्रधानमंत्री हैं? तो आप सभी जानते हैं, कमेंट कीजिएगा। फरवरी 2018 के अनुसार इजराइल के प्रधानमंत्री कौन है? तो अभी भी हैं बेंजामिन नेतन्याहू। याद रखिएगा इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हैं, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। Who among the following has won the men's singles title at the Australian Open 2018? निम्नलिखित में से किन्होंने ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2018 में पुरुष एकल का खिताब जीता? तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2018 में पुरुष एकल का खिताब किन्होंने जीता था, यह आपसे पूछ रहा है। तो कमेंट कीजिएगा, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2018 में पुरुष एकल का खिताब किन्होंने जीता।
तो याद रखिएगा ऑस्ट्रेलियन ओपन 2018 पुरुष ओकल पुरुष एकल का खिताब रोजर फेडरर ने जीता था। रोजर फेडरर स्विट्जरलैंड के हैं, ये आप याद रखेंगे। समझ में आया? तो ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2018 में पुरुष एकल का खिताब रोजर फेडरर ने जीता था, ये आप याद रखिएगा। अब देखिए यहाँ से और सवाल आपका पूछ सकता है, तो फटाफट आंसर कमेंट कीजिएगा। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 किसने जीता? याद होगा तो कमेंट कीजिएगा क्योंकि एग्जाम में पूछेगा। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 किसने जीता, कमेंट कीजिएगा। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 किसने जीता? तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 याद रखिएगा नोवाक जोकोविच ने जीता। अब नोवाक जोकोविच किस देश के हैं ये भी पूछ सकता है, याद रखिएगा ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 नोवाक जोकोविच ने जीता और नोवाक जोकोविच सर्बिया के हैं, तो ये आप याद रखिएगा, ठीक है। तो याद रखेंगे ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 नोवाक जोकोविच ने जीता और नोवाक जोकोविच सर्बिया के प्लेयर हैं, तो ये आप याद रखिएगा नोवाक जोकोविच सर्बिया के खिलाड़ी हैं, ठीक है। फ्रेंच ओपन 2020 पूछेगा और आज जानते हैं ऑस्ट्रेलियन ओपन के बारे में कि ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है ये सबसे साल का पहला ग्रैंड स्लैम होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, ठीक है। और फ्रेंच ओपन 2020 पूछेगा तो क्या होगा आंसर कमेंट कीजिएगा, फ्रेंच ओपन 2020, ठीक है। फ्रेंच ओपन 2020 के बारे में बताइएगा किसने जीता था, तो फ्रेंच ओपन 2020 राफेल नडाल ने जीता था, याद रखिएगा। फ्रेंच ओपन 2020 राफेल नडाल ने जीता था, ये आप याद रखिएगा। और राफेल नडाल कहाँ के हैं, तो स्पेन के प्लेयर हैं राफेल नडाल, तो याद रखिएगा फ्रेंच ओपन 2020 राफेल नडाल ने जीता और राफेल नडाल स्पेन के प्लेयर हैं, ये आप याद रखिएगा। और 2020 का विंबलडन, ये आपको कमेंट करना है कि 2020 का विंबलडन किन्होंने जीता, ये हुआ था विंबलडन 2020 का या नहीं हुआ था, ठीक है। और हुआ था तो किसने जीता या नहीं हुआ था, ये आपको कमेंट करना है, ठीक है। इसके अलावा हम आपको विंबलडन 2019 बता देते हैं, ठीक है। तो विंबलडन 2019, क्योंकि आपको पता है कि विंबलडन जो है ये सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम होता है, विंबलडन लंदन में होता है, ठीक है। और विंबलडन जो है सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम है, ये आपको याद रखना होगा। तो विंबलडन 2019 अगर आपसे पूछ देगा तो याद रखिएगा विंबलडन 2019 नोवाक जोकोविच ने जीता था, ठीक है। तो याद रखिएगा नोवाक जोकोविच ने विंबलडन 2019 जीता था और नोवाक जोकोविच सर्बिया के प्लेयर हैं, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। समझ में आया? तो विंबलडन 2019 किसने जीता? नोवाक जोकोविच ने। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 किसने जीता? विंबलडन 2019 और ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 किसने जीता? तो नोवाक जोकोविच ने जीता, ठीक है। 2019 का विंबलडन और 2020 का ऑस्ट्रेलियन ओपन किसने जीता? नोवाक जोकोविच ने जीता था, ये आप याद रखिएगा। इसके अलावा आपसे पूछ सकता है यूएस ओपन 2020, तो यूएस ओपन 2020 किसने जीता? तो कमेंट कीजिएगा यूएस ओपन 2020 किसने जीता, तो याद रखिएगा डोमिनिक थीम ने। तो यूएस ओपन 2020 किसने जीता? तो डोमिनिक थीम ने यूएस ओपन 2020 जीता, तो याद रखिएगा डोमिनिक थीम ने यूएस ओपन 2020 जीता, ठीक है। डोमिनिक थीम ने यूएस ओपन 2020 जीता था। और डोमिनिक थीम कहाँ के हैं? तो ऑस्ट्रिया के हैं, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ से सवाल क्या क्या आपका पूछ सकता है, ये तो सवाल बड़ा बढ़िया था कि ऑस्ट्रेलियन ओपन किसने जीता। अब आपसे ये भी पूछ सकता है कि ऑस्ट्रेलियन ओपन कहाँ पे खेला जाता है, मतलब क्ले पे खेला जाता है या मिट्टी पे खेला जाता है या हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है, ठीक है, ये सवाल पूछता है। तो कमेंट कीजिएगा ऑस्ट्रेलियन ओपन किस पे खेला जाता है।
ऑस्ट्रेलियन ओपन किस पर खेला जाता है? याद है तो कमेंट कर दीजिएगा। तो याद रखेंगे, हम लोग पढ़ चुके हैं कि जो पहला और लास्ट जो होता है, यानी ऑस्ट्रेलियन ओपन और यूएस ओपन जो होता है हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा ऑस्ट्रेलियन ओपन और अमेरिकन ओपन जो होता है वो हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन कहाँ पे खेला जाएगा? हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन और अमेरिकन ओपन हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है, ठीक है। फ्रेंच ओपन बोलेगा तो फ्रेंच ओपन हम लोग पढ़े हैं कि मिट्टी पर खेला जाता है। तो याद रखिएगा फ्रेंच ओपन कहाँ खेला जाता है? तो फ्रेंच ओपन मिट्टी पे खेला जाता है। तो फ्रेंच ओपन जो है ये मिट्टी पे खेला जाता है, क्ले पर खेला जाता है। और अगर आपसे पूछेगा कि विम्बलडन कहाँ पे खेला जाता है, तो घास पर खेला जाता है। ये बहुत ज़्यादा पूछ, पूछा जाता है सवाल, ठीक है। तो घास पर खेले, खेला जाने वाला, अगर आपसे पूछेगा ग्रास पर खेला जाने वाला टेनिस टूर्नामेंट कौन सा है, तो याद रखिएगा विम्बलडन घास पर खेला जाता है, ठीक है। तो ये सवाल बहुत पूछता है विम, ठीक है, विम्बलडन। तो याद रखिएगा विम्बलडन घास पर खेला जाने वाला ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट है, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। तो फिर प्लीज़ फटाफट क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगला सवाल, 698 of sodium contains 3 molecules of sodium, what is the atomic mass of sodium? Sodium के छह सौ अंठानवे मोल में ग्राम होना चाहिए ना, सोडियम के छह सौ अंठानवे ग्राम में, ठीक है, सोडियम के 3 मोल होते हैं। सोडियम का परमाणु द्रव्यमान क्या है? अब ये पढ़ने का हमको जरूरत ही नहीं है। सोडियम का परमाणु द्रव्यमान क्या होता है? सोडियम का परमाणु संख्या कितना होता है? 11, तो उसका द्रव्यमान संख्या कितना होगा? उसका डबल से थोड़ा ज़्यादा 23। तो आंसर ऐसे देंगे, क्वेश्चन से मतलब ही नहीं था, है ना। तो सोडियम का परमाणु द्रव्यमान क्या है? तो आप जानते हैं कि सोडियम का परमाणु द्रव्यमान कितना होगा? 23 होगा। सोडियम क्या है? एक धातु है, और सोडियम क्या है? एक धातु है, याद रखिएगा। और सोडियम क्या होता है? बहुत सॉफ्ट धातु होता है। सोडियम इतना मुलायम धातु होता है कि इसको चाकू से काटा जा सकता है। तो अगर आपसे पूछेगा सोडियम किस प्रकार का धातु है, तो सोडियम सॉफ्ट मेटल होता है, ठीक है, काफ़ी अभिक्रियाशील होता है, चाकू से काटा जा सकता है, ध्यान से लिखिएगा, चाकू से काटा जा सकता है, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। इसके अलावा सोडियम बहुत ज़्यादा अभिक्रियाशील होता है, ठीक है, और सोडियम धातु को पानी में तैरता है। अगर सोडियम जो है इसको पानी में रखेंगे तो काफ़ी हल्का होता है, तो याद रखिएगा सोडियम काफ़ी हल्का होता है, तो हल्का होगा ये तो पानी में तैरेगा, तो ये याद रखना है कि पानी में तैरता है। तो अगर ये पानी में तैरता है तो अगर इसको पानी में रखेंगे तो क्या होगा? पानी में आग लग जाएगा। क्यों? क्योंकि ये तो बहुत ज़्यादा अभिक्रियाशील होता है, ठीक है, इसलिए इसको पानी में नहीं रखते हैं। समझ में आया? तो याद रखिएगा सोडियम धातु काफ़ी मुलायम धातु होता है और सोडियम बहुत ज़्यादा अभिक्रियाशील धातु होता है, लेकिन इतना हल्का होता है कि ये पानी में तैरता है, जिसके वजह से सोडियम धातु को हम पानी में नहीं रखते हैं। सोडियम धातु को हम केरोसिन तेल में रखते हैं, क्योंकि सोडियम धातु केरोसिन तेल में डूब जाता है। समझ में आया? तो याद रखना है कि सोडियम को केरोसिन तेल में रखा जाता है, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा सोडियम को केरोसिन तेल में रखा जाता है और सोडियम को Na से लिखा जाता है, आप जानते हैं। और इसका द्रव्यमान संख्या कितना होगा?
द्रव्यमान होगा तेईस, याद रखेंगे, ठीक है। तो फटाफट क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि बाकी बच्चे भी क्लास में आ सकें और क्लास का लाभ उठा सकें। अगला सवाल है, which of the following alternative means is visually denser. निम्न में से कौन सा विकल्प का माध्यम दृष्टिगत रूप से सघन होता है? तो इनमें से कौन सा माध्यम जो है वो सघन है, ये आपसे पूछ रहा है। तो ये सवाल आपको बता भी चुके हैं, तो कमेंट कीजिएगा इनमें से कौन सा माध्यम जो है ये सघन होता है, ठीक है। तो आंसर कमेंट कीजिए इनमें से कौन सा माध्यम सघन होता है। तो सही आंसर क्या होगा? टारपेंटाइन। तो सही आंसर क्या होगा? बोल रहा है कि इनमें से कौन सा माध्यम सघन होता है, ठीक है। तो याद रखिए सघन माध्यम कौन सा होगा, तो ऑप्शन नंबर बी टारपेंटाइन, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। तो सही आंसर क्या होगा? टारपेंटाइन सघन माध्यम होगा, ठीक है। अब आप बेंजीन के बारे में जानते हैं, बेंजीन का फॉर्मूला क्या होता है? कमेंट कीजिएगा बेंजीन का फॉर्मूला क्या होता है, फटाफट कमेंट कीजिए। बेंजीन का फॉर्मूला क्या होता है, पढ़ चुके हैं हम लोग। तो याद रखिएगा बेंजीन का फॉर्मूला होता है सी सिक्स एच सिक्स। तो याद रखिएगा बेंजीन का फॉर्मूला क्या होता है, बेंजीन का फॉर्मूला होता है सी सिक्स एच सिक्स। और बेंजीन जो है ये सभी एरोमेटिक यौगिकों का जन्मदाता कहलाता है। तो आपसे ये सवाल पूछेगा कि एरोमेटिक यौगिकों का जन्मदाता किसको कहा जाता है, तो याद रखिएगा एरोमेटिक यौगिकों का जन्मदाता बेंजीन को कहा जाता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछेगा एग्जाम में, एरोमेटिक यौगिकों का जन्मदाता किसको कहा जाता है, तो बेंजीन को एरोमेटिक यौगिकों का जन्मदाता कहा जाता है, ठीक है। और एरोमेटिक यौगिकों का जन्मदाता कहा जाता है बेंजीन को। साथ ही साथ बेंजीन का बहुत सारा यूजेज है विस्फोटक बनाने में, पेट्रोल के साथ मिलाकर मोटर ईंधन के रूप में भी बेंजीन का इस्तेमाल किया जाता है, याद रखिएगा। तो यहाँ सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा कि सघन होता है, याद रखिएगा विजुअली सघन कौन होगा, टारपेंटाइन सही आंसर होगा, ठीक है। अगला सवाल, who wrote the famous novel Anand Math during the Indian National Movement. भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान प्रसिद्ध उपन्यास आनंद मठ किसने लिखा? तो कमेंट कीजिएगा, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान प्रसिद्ध उपन्यास आनंद मठ किन्होंने लिखा? तो काफी आसान सवाल है, आनंद मठ के लेखक कौन है ये आपसे पूछ रहा है, तो कमेंट कर दीजिएगा आनंद मठ के लेखक कौन है। तो आप सभी जानते हैं कि आनंद मठ के लेखक हैं बंकिम चंद्र चटर्जी। तो याद रखिएगा आनंद मठ के लेखक कौन है, बंकिम चंद्र चटर्जी। अगर आपसे पूछेगा इन्होंने कौन से साल में आनंद मठ पुस्तक लिखा था, तो आंसर क्या होगा, कमेंट कीजिएगा। किस साल आनंद मठ की रचना किए थे बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा, किस साल आनंद मठ की रचना हुई थी, याद है तो कमेंट कीजिएगा।
ठीक है, याद है तो कमेंट कीजिएगा। देखिए अब आपको पता होगा कि आनंद मठ से हम लोगों ने क्या लिया है, आनंद मठ में किस चीज़ का कौन सा ऐसा चीज़ है जो हम लोगों ने अडॉप्ट किया है, आपको पता होगा। आप लोग जानते हैं कि राष्ट्रगान, राष्ट्रगान रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने पहली बार पब्लिश किया था, ठीक है। लेकिन अगर आपसे पूछेगा राष्ट्रगीत, तो राष्ट्रगीत याद रखिएगा कि बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा रचित है, ठीक है, राष्ट्रगीत। और राष्ट्रगीत क्या है? वंदे मातरम। तो याद रखिएगा आनंद मठ से लिया गया है वंदे मातरम, ठीक है। तो याद रखिएगा बंगला साहित्यकार बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा वंदे मातरम रचित है और वंदे मातरम का उल्लेख आपको आनंद मठ में मिलेगा। और अगर आपसे पूछता है राष्ट्रगीत राष्ट्रगान कब अपनाया गया, तो यहाँ थोड़ा नीचे लिखेंगे, आपसे पूछेगा तो आप एक डेट याद रखिएगा 24 जनवरी 1950। तो 24 जनवरी 1950 में तीन महत्वपूर्ण काम हुए, ठीक है। तो पहला क्या होता है? राष्ट्रगान अपनाया गया। तो अगर आपसे पूछता है राष्ट्रगान कब अपनाया गया, ठीक है, तो राष्ट्रगान अपनाया जाता है 24 जनवरी 1950। राष्ट्रगीत कब अपनाया गया? तो 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत अपनाया गया। इसके अलावा 24 जनवरी 1950 को भारत को पहले राष्ट्रपति मिले, ठीक है, यानी राजेंद्र प्रसाद पहले राष्ट्रपति बने। तो ये भी अगर आपसे पूछेगा कि राजेंद्र बाबू राष्ट्रपति बने तो कब बने, तो यही डेट आपको याद रखना है कि राजेंद्र जी राष्ट्रपति बने, ठीक है। तो राजेंद्र जी प्रेसिडेंट कब बनते हैं, पहले प्रेसिडेंट बनते हैं तो 24 जनवरी 1950 को, ठीक है। और 24 जनवरी 1950 को क्या होता है, संविधान सभा का अंतिम बैठक होता है। तो अगर आपसे पूछेगा संविधान सभा का अंतिम बैठक कब हुआ, तो 24 जनवरी 1950 संविधान सभा का अंतिम बैठक हुआ। समझ में आया? ठीक है। तो ये सवाल पूछेगा संविधान सभा का अंतिम बैठक कब हुआ, तो 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा का अंतिम बैठक हुआ था। 24 जनवरी को राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत अपनाया गया और 24 जनवरी 1950 को राजेंद्र प्रसाद जो हैं वो भारत के पहले राष्ट्रपति बने थे। समझ में आया? तो ये चार सवाल यहाँ से आप याद रख लीजिएगा। इसके अलावा देखिए हम लोग पढ़ रहे हैं आ, सवाल को, तो यहाँ पे देखिएगा यहाँ से सवाल और आपका क्या क्या बनेगा। तो पहला तो ये आपको याद है, दूसरा याद रखिएगा कि राष्ट्रगीत का प्रथम प्रकाशन याद रखेंगे अट्ठारह सौ ईस्वी में बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा जो आनंद मठ पुस्तक लिखा गया था इसमें किया गया था। तो ये कब पब्लिश हुआ था? तो अट्ठारह सौ बिरासी में, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा कि राष्ट्रगान का प्रथम प्रकाशन अट्ठारह सौ बिरासी ईस्वी में बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ में हुआ है। आपसे कुछ सवाल पूछा जाता है तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे हैं जो कमेंट करते हैं, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो इधर उधर की बातें करते रहते हैं, तो प्लीज़ कमेंट किया करें, आपको इतना समय देते हैं। जैसे एक सवाल अभी ये पूछे थे तो दो तीन मिनट के बाद हम डिस्कस किए, तो आपको उसके बीच में आंसर करना चाहिए क्योंकि इंपॉर्टेंट है, साल पूछेगा आपसे, है ना, तो आपको याद रहना चाहिए। अगर तुरंत बता देंगे तो फिर आप तो यूज़ नहीं कर पाइएगा ना, थोड़ा सा दिमाग भी तो आप लगाएं।
तो इसके अलावा यहाँ से सवाल क्या बनेगा देखिएगा ध्यान से। और रविन्द्रनाथ टैगोर जी के बारे में आप जानते हैं कि रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा जनगण मन, ठीक है, का रचना किया जाता है। और याद रखिएगा सवाल पूछेगा कि राष्ट्रगान को पहली बार कब गाया गया था? तो राष्ट्रगान पहली बार कब गाया गया था? अगर आपसे पूछेगा राष्ट्रगान पहली बार कब गाया गया था, कौन सा अधिवेशन में, याद है? तो याद रखिएगा राष्ट्रगान को पहली बार 27 दिसंबर 1911 को गाया गया था, याद है? तो याद रखिएगा राष्ट्रगान पहली बार 27 दिसंबर 1911 को गाया गया था कोलकाता अधिवेशन में। और इस समय इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो याद रखिएगा पंडित विशन नारायण दत्त। पढ़ चुके हैं हम लोग। तो पहली बार राष्ट्रगान कब गाया जाता है? 27 दिसंबर 1911 को गाया जाता है, रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा रचित है। रविन्द्रनाथ टैगोर को आपको पता है कि 1913 में क्या मिलता है? नोबेल पुरस्कार मिलता है गीतांजलि पुस्तक के लिए। गुरुदेव की उपाधि किन्होंने दिया, यानी इनको गुरुदेव कहा, इनको गुरुदेव किसने कहा? तो महात्मा गांधी ने कहा। तो रविन्द्रनाथ टैगोर को गुरुदेव किसने कहा? महात्मा ने, महात्मा गांधी ने कहा। तो ये आप याद रखिएगा रविन्द्रनाथ टैगोर को गुरुदेव किसने कहा? महात्मा गांधी ने कहा था, ठीक है, समझ में आया। और महात्मा गांधी को महात्मा किसने कहा? अगर आपसे पूछेगा महात्मा गांधी को महात्मा किसने कहा, तो फिर रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने कहा। समझ में आया? तो ये सवाल याद रखिएगा, रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने गांधी जी को महात्मा कहा और गांधी जी ने रविन्द्रनाथ टैगोर जी को गुरुदेव कहा था। और रविन्द्रनाथ टैगोर जी को कौन सा उपाधि दिया गया था? तो आप जानते हैं कि नाइटहुड का उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर जी को दिया जाता है, ठीक है, और गांधी जी को केसर हिंद का उपाधि दिया गया था, ठीक है। और अगर आपसे पूछेगा राष्ट्रगीत पहली बार कब गाया गया, तो राष्ट्रगीत पहली बार कांग्रेस के कौन से अधिवेशन में गाया गया, ठीक है, समझ में आया। तो राष्ट्रगीत पहली बार कब गाया जाता है, कमेंट कीजिएगा। तो राष्ट्रगीत पहले, इससे भी पहले गाया जाता है, यानी जनगणमन से भी पहले राष्ट्रगीत गाया जाता है। तो याद रखिएगा राष्ट्रगीत को सबसे पहले अठारह सौ छियानवे ईस्वी के कोलकाता अधिवेशन में गाया जाता है, समझ में आया। तो राष्ट्रगीत पहली बार अठारह सौ छियानवे ईस्वी के कोलकाता अधिवेशन में गाया जाता है। और राष्ट्रगीत आप जानते हैं कि पैंसठ सेकंड में गाया जाता है, राष्ट्रगान बावन सेकंड में गाया जाता है, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। तो ये सब सवाल एग्जाम में पूछ सकता है। और संसद का अधिवेशन जो होता है वो शुरू किससे होता है? तो संसद का अधिवेशन जनगण मन से शुरू होता है और संसद का अधिवेशन समाप्त होता है आपका राष्ट्रगीत यानी वंदे मातरम से, ठीक है। तो क्लास को एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि बाकी बच्चे भी क्लास में उपस्थित होकर क्लास का लाभ उठा सकें। अगला सवाल, Pteridophyta group plants are not found in. Pteridophyta समूह के पौधों में क्या नहीं पाया जाता है? तो कमेंट कीजिएगा, टेरिडोफाइटा समूह के पौधों में क्या नहीं पाया जाता है? तो काफी अच्छा सवाल है, टेरिडोफाइटा समूह के पौधों में क्या नहीं पाया जाता है? तो फटाफट कमेंट कीजिएगा, टेरिडोफाइटा समूह के पौधों में क्या नहीं पाया जाता है?
तो आप जानते हैं जो पादप जगत है उसको तीन भागों में बांटा गया है। एक तो थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, ट्रैकियोफाइटा, है ना। थैलोफाइटा क्या होता है? तो आप जानते हैं कि थैलोफाइटा के अंतर्गत मुख्य रूप से शैवाल, फंजाई, बैक्टीरिया ये सब आता है। और थैलोफाइटा का शरीर जो होता है वो जड़, तना एवं पत्तियों में विभाजित नहीं रहता है, लेकिन यह एक थैलस के रूप में रहता है, इसलिए इन्हें थैलोफाइटा कहा जाता है। ठीक है, इसके बाद हम लोग पढ़ते हैं ब्रायोफाइटा के बारे में। तो ब्रायोफाइटा क्या होता है? तो ब्रायोफाइटा एम्ब्रियो बनाने वाले पौधों का सबसे साधारण व आद्य समूह है। इनमें संवहन ऊतक नहीं होता है। तो जो ब्रायोफाइटा होता है उसमें संवहन ऊतक नहीं होता है। ये पौधे स्थलीय होने के साथ छायादार एवं नम स्थानों पर उगते हैं। ठीक है, समझ में आया। और अब हम लोग पढ़ेंगे ट्रैकियोफाइटा। तो ट्रैकियोफाइटा प्रभाग में उन पादपों को सम्मिलित किया गया है जिनमें संवहनीय ऊतक पाए जाते हैं। और ट्रैकियोफाइटा को फिर तीन भाग में बांटा गया है, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म। समझ में आया। और यहाँ पे आपका सवाल पूछा गया टेरिडोफाइटा को, टेरिडोफाइटा में क्या नहीं पाया जाता है? तो आंसर करेंगे टेरिडोफाइटा में क्या नहीं पाया जाता है। तो याद रखिएगा टेरिडोफाइटा जो होता है उसमें फूल नहीं पाया जाता है। क्या नहीं पाया जाता है? फूल नहीं पाया जाता है। टेरिडोफाइटा ग्रुप के पौधों में फूल नहीं पाया जाता है। तो याद रखेंगे कि टेरिडोफाइटा पौधों में अपुष्पभिद यानी इसमें फूल नहीं होता है। अब इसका विशेषता क्या क्या होगा? तो इसका शरीर जड़, तना एवं पत्ती में विभाजित रहता है। इसमें संवहन ऊतक जाइलम एवं फ्लोएम में बटा होता है। इसमें पुष्प एवं बीज का निर्माण नहीं होता है। तो फूल और बीज इसमें नहीं होता है, यह आप याद रखिएगा, फूल और बीज का निर्माण टेरिडोफाइटा में नहीं होता है। इसमें बीजाणु बीजाणु धानियों में उत्पन्न होते हैं। ठीक है, और इन पौधों में एक निश्चित पीढ़ी एकांतर होता है, यह आप याद रखिएगा। और जायगोट में जायगोस्पोर का निर्माण होता है। ठीक है, तो जनरली याद क्या रखना है इसमें कि टेरिडोफाइटा समूह के जो पौधे होते हैं उसमें फूल और बीज का निर्माण नहीं होता है। समझ में आया। और टेरिडोफाइटा का आर्थिक महत्व क्या होता है? तो आप याद रखिएगा लाइकोपोडियम के बीजाणु से दवाई बनाया जाता है। तो लाइकोपोडियम क्या हुआ? टेरिडोफाइटा का एग्जाम्पल हो गया। इसके अलावा मर्सीलिया, मर्सीलिया और सिरेटोप्टेरिस, मर्सेलिया और सिरेटोप्टेरिस ये जो होता है ये भी टेरिडोफाइटा होता है और इसका उपयोग हम लोग सब्जी के रूप में करते हैं। ठीक है, तो ये सब पूछेगा तो याद रखिएगा। और अगर आपसे पूछेगा अनावृत बीजी पौधा क्या होता है, यानी जिम्नोस्पर्म क्या होता है, तो नाम से आपको पता चल रहा होगा जिम्नोस्पर्म क्या होता है, तो कमेंट कीजिएगा जिम्नोस्पर्म पौधा क्या होता है।
यानी अनावृत बीजी पौधा, नाम से ही पता चल रहा है। तो याद रखिएगा अनावृत बीजीय पौधों का वह सब फाइलम है जिसके अंतर्गत वे पौधे आते हैं जिनमें नग्न बीज होते हैं, अर्थात ओवुल्स, तथा उनमें विकसित बीज किसी खोल या फल में बंद नहीं होते हैं, इनमें ओवरी का पूर्ण अभाव होता है। तो याद रखिएगा कि अनावृत बीजी में जो बीज होगा वो काफ़ी छोटा बीज होता है और इसमें ओवुल्स तथा उनसे विकसित बीज किसी खोल या फल में बंद नहीं होते हैं, इसमें अंडाशय का पूर्ण अभाव होता है, ये आप याद रखिएगा। और जिम्नोस्पर्म का भी बहुत सारा महत्व होता है, जैसे साइकस आप जानते हैं, तो साइकस जो है वो क्या है, जिम्नोस्पर्म का एग्जाम्पल है, ठीक है। और पाइनस जो होगा ये भी जिम्नोस्पर्म का एग्जाम्पल है, तो पूछता है, थोड़ा बता देते हैं। तो अगर आपसे पूछेगा कि साइकस से क्या होता है, तो साइकस से क्या बनता है, तो कमेंट कीजिएगा साइकस से किस क्या प्राप्त होता है। तो याद रखेंगे साइकस के तनों से स्टार्च निकालकर खाने वाला साबूदाना का निर्माण होता है, यानी ये जो साइकस है इससे साबूदाना बनता है। समझ में आया? तो आपसे पूछ सकता है इनमें से किसका उपयोग साबूदाना बनाने में होता है, तो याद रखिएगा साइकस से साबूदाना बनाया जाता है। समझ में आया? तो याद रखिएगा साइकस से साबूदाना बनाया जाता है, ठीक है, पहला यूज। उसके बाद आप जानते हैं कि पाइनस, पाइनस से प्राप्त होने वाला चिलगोजा ये भी खाने के काम आता है, ठीक है। तो ये क्या है, ये भी आपको याद रखना है कि जिम्नोस्पर्म का एग्जाम्पल है। तो जनरली यही एग्जाम में पूछेगा कि चिलगोजा खाने के काम में आता है या किससे प्राप्त होता है, तो पाइनस से प्राप्त होता है। इसके अलावा आप जानते हैं चीड़, चीड़ यानी पाइन, पाइन हुआ। इसके अलावा सिकोया पढ़े होंगे आप लोग, तो सिकोया, ठीक है, देवदार, ये सब आप जानते हैं कि इन सब का लकड़ी जो होता है काफ़ी बहुत ज़्यादा मजबूत होता है और फर्नीचर बनाने में काम आता है। तो पाइन, सिकोया, देवदार, इन सब का लकड़ी जो होता है वो बहुत ज़्यादा मजबूत होता है और फर्नीचर बनाने में बहुत ज़्यादा काम करता है। इसके अलावा आपसे पूछेगा तारपीन का तेल किससे मिलता है, तो पाइन के पेड़ से, याद रखिएगा पाइन के पेड़ से, यानी पाइन मतलब चीड़, है ना, तो याद रखिएगा चीड़ के पेड़ से, हिंदी भी याद रखिएगा, तो चीड़ या पाइन के पेड़ से क्या मिलता है, क्या बनता है, तो याद रखिएगा पाइन के पेड़ से तारपीन का तेल बनता है, ठीक है। तो यह अगर आपसे पूछेगा कि तार तारपेंटाइन का तेल किससे मिलता है, तो तारपेंटाइन ऑयल जो होगा ये आप याद रखिएगा तारपेंटाइन ऑयल जो होता है ये आपको पाइन के पेड़ से मिलता है। समझ में आया? तो तारपीन का तेल किससे मिलता है, तो याद रखिएगा तारपेंटाइन ऑयल जो है ये हमको चीड़ के पेड़ से या पाइन के पेड़ से मिलता है, ठीक है। आप अच्छे से लिखिएगा। इसके अलावा आपसे क्या पूछ सकता है यहाँ पे कि सैंड्रस का तेल किससे मिलता है, ठीक है, तो कमेंट कीजिएगा सैड्रस ऑयल किससे मिलता है, तो याद रखिएगा सैड्रस ऑयल जो होता है ये आपका देवदार के पेड़ से मिलता है, ठीक है, देवदार के पेड़ से, याद रखिएगा देवदार के पेड़ से सैंड्रस ऑयल मिलता है, ठीक है। तो याद रखिएगा देवदार के पेड़ से क्या मिलेगा, सैड्रस ऑयल मिलता है, ये आप याद रखिएगा, ठीक है।
समझ में आया? इसके अलावा टेनिन, टेनिन का उपयोग आप जानते हैं कि चमड़ा एवं स्याही बनाने में होता है, तो ये भी याद रखिएगा, टेनिन का उपयोग जो होता है वो चमड़ा और स्याही बनाने में, मतलब चमड़ा और स्याही बनाने में किसका उपयोग होता है? टेनिन का उपयोग किया जाता है, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। और साइकस को क्या कहा जाता है? लिविंग फॉसिल कहा जाता है। तो ये भी सवाल पूछता है, इनमें से किसे जीवित जीवाश्म कहा जाता है? पढ़े होंगे आप लोग। तो जीवित जीवाश्म या लिविंग फॉसिल्स किसको कहा जाता है? तो साइकस, साइकस को जीवित जीवाश्म कहा जाता है। तो याद रखिएगा, साइकस को क्या कहा जाता है? जीवित जीवाश्म या फिर लिविंग फॉसिल्स कहा जाता है। समझ में आया? ठीक है, तो ये सब आप याद रखिएगा। तो फटाफट एक बार क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि बाकी बच्चे भी क्लास में आ सकें और क्लास का लाभ उठा सकें। बहुत कम बच्चे अभी क्लास में लाइव हैं, तो प्लीज़ क्लास को सपोर्ट करें। अगला सवाल, Dhyanchand award for life time achievement was instituted for the year. Life time achievement के लिए ध्यानचंद अवार्ड कब से दिया जा रहा है? तो काफ़ी अच्छा सवाल है कि ध्यानचंद पुरस्कार कब से दिया जा रहा है। तो आप सभी जानते हैं मेजर ध्यानचंद जी के बारे में। तो मेजर ध्यानचंद जी के सम्मान में ध्यानचंद अवार्ड दिया जाता है, है ना। और मेजर ध्यानचंद हॉकी के जादूगर थे, आप सब जानते हैं। तो आपसे पूछ रहा है कि ध्यानचंद अवार्ड कब से दिया जा रहा है, तो कमेंट कीजिएगा ध्यानचंद पुरस्कार कब से दिया जा रहा है। तो फटाफट आंसर कमेंट कीजिए, ध्यानचंद अवार्ड कब से दिया जा रहा है। तो याद रखिएगा सही आंसर क्या होगा, 2002 ऑप्शन नंबर बी। तो याद रखिएगा ध्यानचंद अवार्ड 2002 से दिया जा रहा है। कब से दिया जा रहा है? तो याद रखेंगे ध्यानचंद पुरस्कार 2002 से दिया जा रहा है, ठीक है, समझ में आया। और खेल में जीवन भर की उपलब्धि के लिए ध्यानचंद पुरस्कार दिया जाता है, 2002 से दिया जा रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से आपका सवाल क्या क्या पूछेगा, तो याद रखिएगा अगर आपसे पूछेगा नोबेल पुरस्कार कब से दिया जा रहा है, तो आप जानते हैं कि नोबेल पुरस्कार 1901 से दिया जाता है। नोबेल पुरस्कार 1901 से पांच क्षेत्रों में दिया जाता था, लेकिन इकोनॉमिक्स का नोबेल कब से दिया गया? उन्नीस सौ उनहत्तर में। और अब जो है नोबेल पुरस्कार छह क्षेत्रों में दिया जाता है। तो आप याद रखिएगा नोबेल कब से दिया जाता है, 1901 से नोबेल पुरस्कार दिया जा रहा है, ठीक है। लेकिन इकोनॉमिक्स का नोबेल कब दिया गया, तो याद रखिएगा इकोनॉमिक्स का नोबेल कब दिया गया, तो इकोनॉमिक्स का नोबेल कब दिया गया, क्यों लिखा रहे हैं, क्योंकि बार बार आपको लिखाते हैं, यहाँ से तीन चार सवाल आपको रिकॉल कर रिकॉल हो जाएगा। तो अगर आपसे पूछेगा इकोनॉमिक्स का नोबेल कब मिला, ठीक है, तो इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार कब मिला अगर आपसे पूछेगा तो कमेंट कीजिएगा इकोनॉमिक्स का नोबेल, तो याद रखेंगे 1969 में। इकोनॉमिक्स का नोबेल उन्नीस सौ उनहत्तर में मिलता है। इसरो का गठन उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया, ठीक है, इसरो का गठन उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया। दादा साहब फाल्के अवार्ड उन्नीस सौ उनहत्तर से मिल रहा है, समझ में आ रहा है। मान बुकर पुरस्कार उन्नीस सौ उनहत्तर से मिल रहा है, ठीक है। तो मान बुकर पुरस्कार का शुरुआत कब हुआ, उन्नीस सौ उनहत्तर में, आप याद रखिएगा। थोड़ा नीचे लिखते हैं, वहां पे दिक्कत हो रहा है। तो अगर आपसे पूछेगा मान बुकर पुरस्कार, तो आप जानते हैं कि मान बुकर पुरस्कार उन्नीस सौ उनहत्तर से दिया जा रहा है और ये साहित्य का दूसरा सबसे बड़ा पुरस्कार है, यानी याद रखना है नोबेल पुरस्कार के बाद साहित्य का दूसरा सबसे बड़ा पुरस्कार मान बुकर पुरस्कार है, ये 1969 से दिया जा रहा है, ये आप याद रखिएगा। इसके अलावा दादा साहब फाल्के पुरस्कार, आप जानते हैं कि दादा साहब फाल्के जो है वो फिल्म से जुड़े हुए हैं तो दादा साहब फाल्के पुरस्कार फिल्म का सबसे बड़ा पुरस्कार माना जाता है। तो ये आप याद रखिएगा, दादा साहब फाल्के पुरस्कार कब से दिया जाता है? तो दादा साहब फाल्के पुरस्कार 1969 से दिया जा रहा है, ठीक है। तो याद रखिएगा दादा साहब फाल्के पुरस्कार 1969 से दिया जा रहा है, याद रखिएगा। और पहला दादा साहब फाल्के अवार्ड किनको मिला था? देविका रानी रोरिक को मिला था पहला दादा साहब फाल्के अवार्ड, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा आपसे पूछ सकता है ज्ञानपीठ अवार्ड, भारत में साहित्य का सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है? ज्ञानपीठ अवार्ड है। तो आपसे पूछेगा ज्ञानपीठ अवार्ड कब से दिया जा रहा है? तो ज्ञानपीठ अवार्ड 1965 ईस्वी से दिया जा रहा है। पहला ज्ञानपीठ अवार्ड जी शंकर कुरूप को मिला था मलयालम भाषा के लिए, तो आपको पता होगा, तो याद रखिएगा मलयालम भाषा के लिए पहला ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था जी शंकर कुरूप को, है ना। तो जी शंकर कुरूप को किस भाषा के लिए मिला था? तो याद रखिएगा जी शंकर कुरूप कुरूप को मलयालम भाषा के लिए 1965 में ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया था पहला। और हिंदी भाषा का पहला ज्ञानपीठ अवार्ड सुमित्रा नंदन पंत जी को मिलता है, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा आपसे पूछेगा रमन मैग्सेसे अवार्ड कब से दिया जा रहा है? तो आप याद रखिएगा रमन मैग्सेसे अवार्ड उसी साल से दिया जा रहा है जिस साल डीआरडीओ का निर्माण हुआ। तो रमन मैग्सेसे अवार्ड कब से दिया जा रहा है? उन्नीस सौ अंठावन से। तो याद रखिएगा रमन मैग्सेसे अवार्ड को एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है, है ना। और फिलीपींस सरकार के द्वारा रमन मैग्सेसे अवार्ड दिया जाता है। तो उन्नीस सौ अंठावन में क्या हुआ? रमन मैग्सेसे अवार्ड दिया गया। उन्नीस सौ अंठावन में डीआरडीओ का निर्माण हुआ और उन्नीस सौ अंठावन से ग्रैमी अवार्ड भी दिया जाता है, ठीक है। तो ये सब सवाल आप याद रख लीजिएगा, आसानी से रिलेट करके पढ़िएगा। तो ग्रैमी पुरस्कार कब से दिया जा रहा है, ग्रैमी अवार्ड कब से दिया जा रहा है? तो उन्नीस सौ अंठावन से संगीत के क्षेत्र में ग्रैमी अवार्ड, उन्नीस सौ अंठावन से रमन मैग्सेसे अवार्ड और उन्नीस सौ अंठावन में डीआरडीओ का निर्माण होता है, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। और इसरो का निर्माण 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को होता है, ये आप याद रखेंगे। इसके अलावा आपसे पूछ सकता है अर्जुन पुरस्कार कब से दिया जा रहा है? तो अर्जुन अवार्ड याद रखिएगा 1961 से दिया जा रहा है। तो अर्जुन अवार्ड कब से दिया जा रहा है? तो 1961 से, पढ़ा चुके हैं सब बहुत बार आपको। 1961 से अर्जुन पुरस्कार दिया जाता है, याद रखिएगा। राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड कब से दिया जा रहा है? तो उन्नीस सौ बानवे से राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया जा रहा है। और पहला राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड किनको मिला था? तो आप याद रखिएगा विश्वनाथ आनंद जी को पहला राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड मिला था। तो याद रखिएगा राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड कब से दिया जा रहा है? तो 1992 से राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया जा रहा है। और राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड पहली बार विश्वनाथ आनंद जी को मिला था। और अभी तक सिर्फ चार ऐसे क्रिकेटर हुए हैं जिनको राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड मिला है। सबसे पहले सचिन तेंदुलकर क्रिकेटर में, उसके बाद महेंद्र सिंह धोनी, देन विराट कोहली और अब रोहित शर्मा जी को मिला है, याद रखिएगा, ठीक है। तो खेल रत्न अवार्ड उन्नीस सौ बानवे से दे रहा है, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। इसके अलावा भटनागर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? भटनागर पुरस्कार कमेंट कीजिएगा, भटनागर पुरस्कार, ठीक है। तो भटनागर पुरस्कार विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है उन्नीस सौ सत्तावन से। तो याद रखिएगा भटनागर पुरस्कार विज्ञान क्षेत्र में, भटनागर पुरस्कार विज्ञान क्षेत्र में दिया जाता है कब से? उन्नीस सौ से दिया जा रहा है भटनागर पुरस्कार, ये आप याद रखिएगा। धनवंतरी पुरस्कार पूछेगा, धनवंतरी पुरस्कार कब से दिया जा रहा है, तो कमेंट कीजिएगा धनवंतरी पुरस्कार कब से दिया जा रहा है, तो ठीक से लिखिएगा धनवंतरी पुरस्कार कब से दिया जा रहा है, तो आपको पता होगा 1971, याद रखिएगा धनवंतरी पुरस्कार 1971 से दिया जा रहा है। अब 1971 से सवाल क्या बनता है, पहला सवाल, भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध कब हुआ? 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध होता है। बांग्लादेश कब आजाद हुआ? 1971 में। इंदिरा गांधी को भारत रत्न कब मिला? 1971 में। इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र या फिर कल्पकम परमाणु अनुसंधान केंद्र तमिलनाडु में है, तो स्थापना कब हुआ? 1971 में हुआ। धनवंतरी पुरस्कार कब से दिया जा रहा है? 1971 से दिया जा रहा है। भारत में दूसरा राष्ट्रीय आपातकाल कब लगा? 1971 में हुआ। समझ में आया? तो भारत में दूसरी बार आपातकाल कब लगता है? नेशनल आपातकाल, नेशनल इमरजेंसी 1971 में। तो कितना सवाल बना गिन सकते हैं आप। तो इस तरह आप रिलेट करके पढ़िएगा, क्योंकि पॉसिबल नहीं है कि हर एक जगह हम लिखेंगे। तो आप रेगुलर रहिएगा तो आप ये सब सुनते रहिएगा, अगर सुनिएगा भी ना तो आपको ये सब याद हो जाएगा। इसलिए हम बार बार बता देते हैं ये सब सवाल, ठीक है, क्योंकि हम जानते हैं, बताए हुए हैं आपको, लेकिन फिर भी लिखते नहीं है, बता देते हैं ताकि आपको क्या होगा, सुनिएगा आप तो वहां से आपको याद हो जाएगा, ठीक है। तो क्लास को लाइक और शेयर करते रहिएगा ताकि बाकी बच्चे भी हमसे जुड़ सकें और क्लास को थोड़ा सपोर्ट मिल सके। वाचस्पति पुरस्कार याद रखना है कि संस्कृत साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, 1992 से, याद रखिएगा, ठीक है। और व्यास सम्मान साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, याद रखिएगा। और मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा कुछ सम्मान दिया जाता है, तो एमपी सरकार के द्वारा, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा कौन कौन सा सम्मान दिया जाता है, तो आप जानते हैं कि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा कालिदास सम्मान दिया जाता है। तो अगर आपसे पूछेगा कालिदास सम्मान कौन देता है, तो मध्य प्रदेश सरकार द्वारा कालिदास सम्मान। तुलसी सम्मान यानी तुलसीदास जी के नाम पे तुलसी सम्मान कौन देता है, मध्य प्रदेश सरकार। लता मंगेशकर सम्मान मध्य प्रदेश सरकार द्वारा, ठीक है, आप अच्छे से लिखिएगा लता मंगेशकर पुरस्कार, ठीक है। यहाँ पे जगह नहीं है तो हमको बहुत सारा एक ही जगह बताना है, तो लता मंगेशकर पुरस्कार याद रखना है कि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिया जाता है, ठीक है। इसके अलावा आपसे पूछेगा किशोर कुमार सम्मान, तो किशोर कुमार सम्मान आप जानते हैं किशोर कुमार जी को, तो किशोर कुमार सम्मान मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिया जाता है, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो कालिदास सम्मान, तुलसीदास सम्मान, लता मंगेशकर पुरस्कार, किशोर कुमार सम्मान मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिया जाता है। इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू पुरस्कार मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिया जाता है। तो इतना आप याद रखेंगे, बहुत सारा पुरस्कार है जो मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिया जाता है। कबीर सम्मान मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिया जाता है, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो ये सब सवाल एग्जाम में पूछेगा तो आप याद रखिएगा। कबीरदास जी के नाम पे कबीर सम्मान दिया जाता है मध्य प्रदेश सरकार द्वारा, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो प्लीज क्लास को एक बार फटाफट लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगला सवाल है, the formula for gravitational potential energy is, गुरुत्वाकर्षी स्थितिज ऊर्जा का सूत्र क्या होता है? तो कमेंट कीजिएगा गुरुत्वाकर्षी स्थितिज ऊर्जा का सूत्र क्या होता है। तो आप पढ़े होंगे, आंसर कमेंट करेंगे, गुरुत्वाकर्षी स्थितिज ऊर्जा का सूत्र क्या होता है।
तो आप सभी जानते हैं आंसर क्या होने वाला है इसका। गुरुत्वाकर्षी स्थितिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है? तो आप जानते हैं कि स्थितिज ऊर्जा पी ई बराबर क्या होता है, एम जी एच होता है। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा या क्या होगा, कमेंट कीजिएगा। तो सही आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर बी। तो याद रखेंगे गुरुत्वाकर्षी स्थितिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होगा, के ई सॉरी पी ई बराबर एम जी एच यानी यू बराबर एम जी एच सही आंसर होगा। आप जानते हैं कि पोटेंशियल एनर्जी होता क्या है, तो किसी वस्तु में उसकी स्टेट यानी अवस्था या पोजीशन यानी स्थिति के कारण कार्य करने का जो क्षमता आता है उसको स्थितिज ऊर्जा कहा जाता है। आप जानते हैं कि बांध बना कर इकट्ठा किए गए पानी की ऊर्जा को स्थितिज ऊर्जा कहते हैं, मतलब काउंट करते हैं। घड़ी की चाबी में जो स्टोर्ड एनर्जी होता है वो भी संचित ऊर्जा या फिर स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण है। तनी हुई स्प्रिंग या कमानी की जो ऊर्जा होता है उसको भी हम लोग पोटेंशियल एनर्जी में कंसीडर करते हैं, है ना। तो ये आप याद रखिएगा। और गतिज ऊर्जा तो आप जानते ही हैं कि किसी वस्तु में उसकी गति के कारण जो कार्य करने का क्षमता आता है उसको गतिज ऊर्जा कहते हैं। और गतिज ऊर्जा के ई बराबर क्या होता है, one by two M V square होता है। और आप जानते हैं कि गतिज ऊर्जा में अगर द्रव्यमान को दोगुना करेंगे तो गतिज ऊर्जा भी दोगुना हो जाता है, यानी द्रव्यमान को दोगुना एम को अगर टू एम करेंगे, आपको पता ही है, पढ़ा चुके हैं, रेगुलर होंगे तो आपको याद होगा, ठीक है, या कहीं भी पढ़ रहे होंगे अगर आप रेगुलर होंगे तो ये सब चीज़ आपको पता होगा। तो याद रखिएगा द्रव्यमान को अगर दोगुना करते हैं तो गतिज ऊर्जा दोगुना हो जाएगा, द्रव्यमान आधा करेंगे तो गतिज ऊर्जा आधा हो जाएगा। लेकिन अगर वेग को दोगुना कर देंगे, क्योंकि भी का स्क्वायर है, तो अगर भी के जगह टू भी रखेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, चार गुना हो जाएगा ना, है ना। तो याद रखिएगा अगर आपसे पूछेगा कि वस्तु के वेग को दोगुना करेंगे तो गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा, और वस्तु के वेग को आधा करेंगे तो गतिज ऊर्जा वन बाय फोर्थ हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आप देख रहे हैं यहाँ पे भी, भी का मान अगर टू भी रखेंगे तो टू भी का होल स्क्वायर करेंगे तो चार भी स्क्वायर आ जाएगा, यानी काइनेटिक एनर्जी चार गुना हो जाएगा। समझ में आया? तो ये आप याद रखिएगा। अब यहाँ से सवाल क्या क्या आपका पूछ सकता है, ध्यान दीजिएगा। आपसे पूछ सकता है कि सौर सेल किस सिद्धांत पर काम करता है, तो सौर सेल आप जानते हैं कि प्रकाश ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है सौर सेल। डायनेमो क्या करता है, तो डायनेमो कमेंट कीजिएगा, डायनेमो किस सिद्धांत पर काम करता है, यानी डायनेमो आप जानते हैं किस सिद्धांत पर काम करता है, है ना। और डायनेमो ऊर्जा का रूपांतर किस प्रकार करता है, तो डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, ये आप याद रखिएगा। डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, ये सब आसान है। माइक्रोफोन लिख लीजिएगा क्योंकि हो सकता है यहाँ पे आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो जाए, तो माइक्रोफोन याद रखेंगे ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, तो याद रखिएगा माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, ठीक है, यानी रूपांतरित करता है। और आप जानते हैं ऊर्जा संरक्षण का नियम कि ऊर्जा का ना तो निर्माण कर सकते हैं ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, बस ऊर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरित कर सकते हैं, इसको ऊर्जा संरक्षण का नियम कहा जाता है। तो माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, याद रखिएगा। इसके अलावा सितार आपसे पूछेगा सितार, तो सितार के बारे में याद रखिएगा यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। और भारत में सितार का जनक किनको कहा जाता है, तो अमीर खुसरो जी को भारत में सितार का जनक कहा जाता है, आप जानते होंगे, है ना।
तो यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में कन्वर्ट करता है कौन? सितार। तो याद रखिएगा सितार यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। समझ में आया? तो याद रखिएगा यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में कन्वर्ट करता है सितार, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा विद्युत सेल आप जानते हैं रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है विद्युत सेल। और इसके अलावा बल्ब पूछेगा तो विद्युत ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। हीटर पूछेगा तो हीटर भी वही सेम प्रोसेस है, विद्युत ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, ठीक है। तो ये सब सवाल आप याद रखिएगा। तो प्लीज़ क्लास को एक बार लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि बाकी बच्चे भी क्लास में हमसे जुड़ सकें और क्लास को सफल बना सकें। तो प्लीज़ सपोर्ट करें। अगला सवाल, name the duct that comes out of the male testes and carries the sperm into the body. उस वाहिनी का नाम बताएं जो पुरुष के वृषण से निकलती है और शुक्राणु को शरीर में ले जाती है। तो फटाफट आंसर करेंगे, उस वाहिनी का नाम बताएंगे जो पुरुष के वृषण से निकलती है और शुक्राणु को शरीर में ले जाती है। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी वेनस। तो सही आंसर क्या होगा? शुक्रवाहिका, ये आप याद रखिएगा। सही आंसर इसका क्या होगा? शुक्रवाहिका होगा, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल, which of the following cities has the largest population? किस शहर की जनसंख्या सबसे अधिक है? तो आप आसानी से बता सकते हैं मुंबई, है ना, आसान सवाल है। तो फिर किस शहर की जनसंख्या सबसे अधिक है? तो मुंबई होगा आंसर। अगला सवाल देखते हैं, which of the following bank has become the first bank in India to introduce interactive humanoid called IRA for customer service? निम्न में से कौन सा बैंक ग्राहक सेवा के लिए इंटरैक्टिव ह्यूमनॉइड IRA नामक सर्विस सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला बैंक बना है? यानी कौन सा ऐसा भारत का पहला बैंक है, ठीक है, जो ग्राहक सेवा के लिए इंटरैक्टिव ह्यूमनॉइड IRA नामक, मतलब ये जो इंटरैक्टिव ह्यूमनॉइड है ये शुरू करने वाला पहला बैंक कौन है, ये आपसे पूछ रहा है, ठीक है। तो सही आंसर क्या होगा? HDFC bank. याद रखिएगा HDFC, HDFC bank ग्राहक सेवा के लिए इंटरैक्टिव ह्यूमनॉइड शुरू करने वाला भारत का पहला बैंक बना है, यह आप याद रखिएगा। सही आंसर क्या होगा? HDFC bank याद रखेंगे। और बैंक से रिलेटेड आपको बहुत सारा सवाल कल ही बताए हैं, ठीक है। तो अगर आप रेगुलर रहिएगा, ठीक है, तो आपको बहुत सारा सवाल एग्जाम में देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ ग्रुप डी का क्लास अटेंड कीजिए, इसके अलावा एसएससी का जो क्लास होता है जीके का, उसको भी आप देखिए, क्योंकि वहां से भी आपके एग्जाम में बहुत सारा सवाल आएगा। क्योंकि साइंस एसएससी एमटीएस का जो क्लास चलता है उसमें भी साइंस हम लोग देखते हैं, या स्टैटिक जीके देख रहे हैं। बाकी और जो क्लास है यूपी ट्रिपल एससी का है, वहाँ पे भी हम लोग बहुत सारा जीके और साइंस का सवाल देख रहे हैं, ठीक है। तो आप रेगुलर रहिएगा।
अगला सवाल, which of the following island is in Assam for which the government has launched a scheme to protect it. कौन सा द्वीप आसाम में है जिसकी सुरक्षा के लिए सरकार ने एक योजना शुरू की है? तो ये सवाल तो आप देख के आंसर कर सकते हैं, ठीक है। कौन सा ऐसा द्वीप है जो आसाम में है जिसकी सुरक्षा के लिए सरकार ने एक योजना शुरू किया है? तो व्हीलर द्वीप आसाम में तो है नहीं, उड़ीसा में है। व्हीलर द्वीप कहाँ पे है? उड़ीसा में है, ठीक है। आपसे पूछा क्या गया है यहाँ पे कि कौन सा द्वीप है आसाम में, ठीक है। तो आसाम में कौन सा द्वीप होगा? तो आप जानते हैं माजुली द्वीप आसाम में है ना। तो माजुली द्वीप कहाँ पे? आसाम में है। तो याद रखिएगा आंसर क्या हो गया? आसाम, ठीक है। तो फटाफट क्लास को लाइक और शेयर करते रहिएगा। अगला सवाल, what is the name of the famous Hindi student and writer selected for Vyas Samman 2017 for the novel Dukham Sukham. ठीक है, आपसे पूछ रहा उपन्यास दुखम सुखम के लिए व्यास सम्मान 2017 के लिए चुने गए प्रसिद्ध हिंदी विद्वान और लेखक का नाम क्या है? ठीक है, यहाँ पे स्टूडेंट लिख दिया तो स्टूडेंट नहीं है वो, आपको पता होना चाहिए ना। तो दुखम सुखम के उपन्यास के लिए, यानी दुखम सुखम उपन्यास है और दुखम सुखम उपन्यास के लिए व्यास सम्मान 2017 मिला है किनको, तो ये आपसे पूछ रहा है। तो याद रखिएगा दुखम सुखम उपन्यास के लिए व्यास सम्मान 2017 किनको मिला है, तो एक बार कमेंट कीजिएगा आंसर क्या होगा। याद रखना है ममता कालिया जी को। तो याद रखेंगे ममता कालिया जी को 2017 में व्यास सम्मान मिला है दुखम सुखम के लिए, ठीक है, तो याद रखेंगे। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल, who is the union minister of commerce and industry as of June 2018। वाणिज्य और उद्योग के केंद्रीय मंत्री जून 2018 के अनुसार कौन है? मतलब जून 2018 के अनुसार वाणिज्य और उद्योग के केंद्रीय मंत्री कौन है? तो आप सभी जानते हैं सुरेश प्रभु थे तभी, ठीक है। और अभी कौन है, ये आपका होमवर्क रहेगा, कमेंट कीजिएगा। वाणिज्य और उद्योग के केंद्रीय मंत्री वर्तमान में कौन है? समझ में आया, यही है या फिर चेंज हो गए हैं, तो आप आंसर कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, यानी यहाँ से क्या आपको समझ में आ रहा है कि आपको जो करंट इवेंट है जैसे मुख्यमंत्री, गवर्नर, ठीक है, ये सब आपको याद रखना होगा, कैबिनेट मिनिस्टर, ये सब आप याद रखिएगा, ठीक है। अगला सवाल, in 2017 the union minister sanctioned sanctioned Rs 5 lakh assistance to the family of sportsman Nishita Negi, with which sport is Nishita Negi associated. तो आप जान रहे हैं, आपसे पूछ रहा है निशिता नेगी को केंद्रीय मंत्रालय ने 5 लाख रुपए सहायता दिया था, ठीक है। तो निशिता नेगी किस खिलाड़ी से संबंधित हैं? तो देखिए सवाल कैसा पूछा गया है, ठीक है। यहाँ पे सरकार के बारे में भी बता रहा है कि सरकार ने हेल्प किया है निशिता नेगी का, और निशिता नेगी किस खेल से जुड़े हुए हैं। तो मेनली आपको याद क्या रखना है यहाँ पे, यहाँ पे बस आपको ये याद रखना है कि निशिता नेगी किस खेल से जुड़ी हुई है, ठीक है। बाकी 17 का है तो कोई काम का नहीं है। तो आपको कमेंट करना है निशिता नेगी किस खेल से जुड़ी हुई है, ठीक है। तो याद रखेंगे निशिता नेगी फुटबॉलर हैं, क्या है, फुटबॉलर हैं, ये आप याद रखिएगा कि निशिता नेगी फुटबॉल की प्लेयर हैं, ये आप याद रखेंगे, ठीक है।
अगला सवाल, who is known as father of taxonomy? Father of taxonomy किनको कहा जाता है? तो कमेंट कीजिएगा, फादर ऑफ टैक्सोनॉमी के के रूप में किनको जाना जाता है? तो आप सभी जानते हैं कि फादर ऑफ टैक्सोनॉमी किनको कहा जाता है, तो कमेंट कीजिएगा फादर ऑफ टैक्सोनॉमी किनको कहा जाता है। कार्लस लीनियस, बिल्कुल सही, याद रखिएगा कार्ल लीनियस को फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कहा जाता है। तो याद रखेंगे वर्गीकी का पत, वर्गीकरण का पितामह किसको कहा जाता है, यानी कार्लस लीनियस को वर्गीकी का पिता कहा जाता है, ये आप याद रखिएगा। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर होगा। अब देखिए यहाँ से कुछ और सवाल आपके एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, जो आपको सवाल बताने जा रहे हैं बहुत अच्छा सवाल रहेगा, यहाँ से आपका बहुत सवाल पूछेगा। तो कार्लस लीनियस को फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कहा जाता है, ये आप याद रखिएगा। अब देखिए थोड़ा नीचे चल के देखेंगे, ठीक है, अगर आपसे पूछेगा जीव विज्ञान के जनक कौन है, तो अरस्तु, याद रखिएगा अरस्तु जीव विज्ञान के जनक हैं, साथ ही साथ जंतु विज्ञान के जनक कौन है? अरस्तु। तो जीव विज्ञान तो आप जानते ही होंगे, और जंतु विज्ञान के जनक बोलेगा तो याद रखिएगा जंतु विज्ञान के जनक कौन है? अरस्तु। जीव विज्ञान जंतु विज्ञान के जनक अरस्तु, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। इसके अलावा आपसे पूछेगा कि सूक्ष्म जीव सूक्ष्म विज्ञान के जनक कौन है, तो कमेंट कीजिएगा सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक कौन है, सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक कौन है, याद है तो कमेंट कीजिए सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक कौन है। तो याद रखेंगे एंटोनियो वॉन ल्यूवेनहॉक ने बैक्टीरिया का खोज किया था, तो बैक्टीरियोलॉजी के जनक कौन हुए? तो याद रखिएगा सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक कौन है? एंटोनी एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक। तो याद रखिएगा एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक। तो ये सब सवाल बहुत पूछेगा एग्जाम में, तो लिख लीजिएगा एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक, आप अच्छे से लिखिएगा, ठीक है। एंटोनियो वॉन ल्यूवेनहॉक क्या है, इनको क्या कहा जाता है? तो याद रखिएगा सूक्ष्म जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक को, ठीक है। और पेनिसिलिन का खोज किसने किया था? तो आप जानते हैं अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन का खोज किया था। इकोसिस्टम शब्द अगर आपसे पूछेगा इकोसिस्टम शब्द किसने दिया, तो याद है इकोसिस्टम शब्द का प्रतिपादन किसने किया? तो इकोसिस्टम शब्द याद रखना ए जी टांसले, जो सवाल पूछता है वही लिख रहे हैं, तो याद रखिएगा ए जी टांसले ने इकोसिस्टम शब्द दिया। इकोसिस्टम शब्द किसने दिया? तो ए जी टांसले ने इकोसिस्टम शब्द दिया था। अब पोलियो का मुख्य टीका का विकास किसने किया, यानी मुंह से दिया जाने वाला जो पोलियो का वैक्सीन है उसका आविष्कार किसने किया? तो एल्बर्ट सेबिन ने किया था, तो आप याद रखिएगा। और अगर आपसे पूछेगा एक जीन एक एंजाइम जो सिद्धांत है वो किसने दिया, ठीक है, वन जीन वन एंजाइम का सिद्धांत किसने दिया, कमेंट कीजिएगा। एक जीन एक एंजाइम का सिद्धांत किसने दिया, एक जीन एक एंजाइम का सिद्धांत किसने दिया, ठीक है, पूछता है ये सवाल में एक जीन एक एंजाइम थ्योरी किसने दिया, तो आंसर क्या होगा? याद रखेंगे एक जीन एक एंजाइम थ्योरी जो है बीडल एंड टॉटम में, टॉटम ने दिया। तो याद रखिएगा बीडल एंड टॉटम ने, ठीक है। तो एक जीन एक एंजाइम थ्योरी किसने दिया? तो बीडल और टॉटम ने एक जीन एक एंजाइम थ्योरी दिया, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। इसके अलावा आपसे पूछेगा इंसुलिन, इंसुलिन का आविष्कार किसने किया? पूछता है इंसुलिन क्या है, एक हार्मोन है, आप जानते हैं इंसुलिन क्या है, एक हार्मोन है। और इंसुलिन का आविष्कार किसने किया? तो बेंटिंग और बेस्ट ने किया। तो याद रखिएगा इंसुलिन का आविष्कार किसने किया? बेंटिंग और बेस्ट ने किया। तो अगर आपसे पूछेगा इंसुलिन का आविष्कार किसने किया, तो इंसुलिन का आविष्कार बेंटिंग और बेस्ट ने किया, ठीक है। और अभी हम लोग पढ़ रहे हैं कार्ल लीनियस, तो कार्ल लीनियस या कैरोलस लीनियस के बारे में आप याद रखिएगा, वर्गीकरण का जनक कहा जाता है किनको? कैरोलस लीनियस को। इसके अलावा द्विनाम पद्धति भी इन्होंने दिया है, आपको पता होना चाहिए कि द्विनाम पद्धति किसने दिया, तो द्विनाम पद्धति याद रखिएगा कैरोलस लीनियस ने द्विनाम पद्धति का प्रतिपादन किया। इसके अलावा ये बहुत सारे किताब भी लिखते हैं, सिस्टमा नेचर, अगर पूछेगा सिस्टमा नेचर पुस्तक के लेखक कौन है, तो याद रखिएगा सिस्टमा नेचर, ठीक है, सिस्टमा नेचर पुस्तक लिखे हैं ये कार्लस लीनियस, ठीक है। तो द्विनाम पद्धति कार्लस लीनियस ने दिया, वर्गीकरण का पिता इनको कहा जाता है। सिस्टमा नेचर पुस्तक के लेखक कौन है? Carolus Linnaeus। इसके अलावा जेनेरा प्लांटेरम पुस्तक के लेखक कौन है? Carolus Linnaeus. स्पेसीज प्लांटेरम पुस्तक के लेखक कौन है? कैरोलस लीनियस। समझ में आया? तो ये पुस्तक भी लिखे हैं और साथ ही साथ वैज्ञानिक भी हैं, तो ये सवाल पूछेगा तो याद रखिएगा। इसके अलावा हृदय प्रत्यारोपण पहली बार किसने किया था? आप जानते हैं कि क्रिश्चियन बर्नार्ड ने किया था, याद रखिएगा, ठीक है। और आपसे पूछेगा चार्ल्स डार्विन, तो आप जानते हैं ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक के लेखक कौन है? चार्ल्स डार्विन, ये भी ऑप्शन में था तो आप याद रखिएगा। एस्पिरिन जो दवा है इसका आविष्कार किसने किया? कमेंट कीजिएगा एस्पिरिन दवा किसके द्वारा बनाया गया। तो एस्पिरिन दवा आप जानते हैं, एस्पिरिन दवा का खोज किसने किया? ड्रेसर ने। तो एस्पिरिन दवा की किनके द्वारा बनाया गया? ड्रेसर के द्वारा एस्पिरिन दवा बनाया गया, ये आप याद रखिएगा। और चेचक के टीके की खोज किसने किया? चेचक का टीका किसने किसने खोजा? चेचक की चेचक का टीका, तो आप याद रखिएगा एडवर्ड जेनर, तो आप जानते ही हैं एडवर्ड जेनर को, तो याद रखिएगा एडवर्ड जेनर सर ने क्या किया था? चेचक का खोज किया था। तो अगर आपसे पूछेगा चेचक का टीका किसने बनाया, तो एडवर्ड जेनर ने चेचक का टीका बनाया। और साथ ही साथ ये तो सवाल पूछता है, इसके अलावा आपसे पूछ सकता है टीकाकरण का विकास किसने किया, ठीक है, तो एडवर्ड जेनर ने किया। और प्रतिरक्षा विज्ञान का जनक किनको कहा जाता है? एडवर्ड जेनर को कहा जाता है। समझ में आया? तो सबसे इंपॉर्टेंट सवाल तो यही आपका बनेगा कि प्रतिरक्षा विज्ञान के जनक कौन है, क्योंकि चेचक का टीका आप सब जानते हैं, है ना। तो प्रतिरक्षा विज्ञान का जनक पूछेगा तो याद रखिएगा इम्यूनिटी का जो साइंस है उसका उसका जनक किनको कहा जाता है, तो एडवर्ड जेनर को कहा जाता है। समझ में आया? तो प्रतिरक्षा विज्ञान का जनक किनको माना जाता है, तो याद रखिएगा प्रतिरक्षा विज्ञान का जनक एडवर्ड जेनर को माना जाता है। समझ में आया? तो प्लीज़ क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि बाकी बच्चे भी क्लास में जुड़ सकें और क्लास को थोड़ा आप सपोर्ट करें।
विटामिन शब्द किसने दिया? अगर आपसे पूछेगा विटामिन शब्द किसने दिया तो कमेंट कीजिएगा विटामिन शब्द किसने दिया। तो विटामिन शब्द अगर आपसे पूछेगा तो याद रखिएगा फंक ने। विटामिन शब्द किसने दिया? तो याद रखिएगा विटामिन शब्द फंक ने दिया। तो याद रखेंगे विटामिन शब्द किसने दिया? फंक ने विटामिन शब्द दिया था। ये आप याद रखिएगा कि फंक ने विटामिन शब्द दिया था, ठीक है। इसके अलावा आपसे पूछेगा वंशागति के आधारभूत सिद्धांत का प्रतिपादन, तो आप जानते हैं ग्रेगर जॉन मेंडल ने दिया था, ठीक है। उत्परिवर्तन का सिद्धांत हुगो डिब्रिज ने दिया था। हरगोविंद खुराना आप जानते हैं अनुवांशिक कोडों का प्रतिपादन हरगोविंद खुराना ने किया था, ठीक है। और कुष्ठ रोग, कुष्ठ रोग के बारे में किसने बताया? तो हैंसन ने बताया था, इसलिए कुष्ठ रोग को हैंसन्स डिजीज भी कहा जाता है ना। तो ये आप याद रखिएगा कुष्ठ रोग को क्या कहा जाता है? तो हैंसन डिजीज कहा जाता है। तो अगर आपसे पूछेगा कुष्ठ रोग को क्या कहा जाता है तो हैंसन्स डिजीज भी कहा जाता है, ये आप याद रखिएगा। समझ में आ रहा है? तो कुष्ठ रोग को हैंसन्स डिजीज भी कहा जाता है, ये आप याद रखिएगा, क्योंकि हैंसन ने कुष्ठ रोग के बारे में बताया था। विषाणु के बारे में किसने बताया? तो विषाणु का खोज इवानोवास्की ने किया था, आप जानते हैं। तो याद रखिएगा विषाणु का खोज यानी वायरस का खोज इवानोवास्की ने किया, ठीक है। और अगर आपसे पूछेगा क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म का उपयोग आप जानते हैं कि निश्चेतक के रूप में होता है ना, लोगों को बेहोश करने के रूप में क्लोरोफॉर्म का उपयोग होता है। शल्य चिकित्सा में चीड़ फाड़ करने से पहले क्लोरोफॉर्म का उपयोग किया जाता है बेहोश करने के लिए। तो क्लोरोफॉर्म का आविष्कार किसने किया? तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट सवाल है। सबसे पहले इन्होंने ही बताया था कि क्लोरोफॉर्म का हम लोग जो है निश्चेतक के रूप में उपयोग कर सकते हैं, तो जेम्स सिम्पसन, तो याद रखिएगा सिम्पसन। क्लोरोफॉर्म का आविष्कार किसने किया? तो सिम्पसन ने। तो सबसे पहले इन्होंने ही बताया था कि क्लोरोफॉर्म को हम लोग निश्चेतक के रूप में उपयोग कर सकते हैं, ये आप याद रखिएगा। इसके अलावा आपसे पूछेगा A B O blood group के लिए 1930 में किनको नोबेल मिला? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा। A B O blood group के लिए A B O blood group किन्होंने खोजा? तो आप सभी जानते हैं A B O blood group किसने खोजा? तो कार्ल लैंडस्टीनर ने खोजा। और इसके लिए इन्हें कब मिलता है? 1930 में नोबेल मिलता है। और 1930 में आप जानते हैं सी वी रमन जी को भी नोबेल मिलता है, तो रिलेट करके याद रख लीजिएगा कार्ल लैंडस्टीनर। समझ में आ रहा है? तो याद रखिएगा कि कार्ल लैंडस्टीनर को नोबेल कब मिला? तो 1930 में कार्ल लैंडस्टीनर को नोबेल मिला, ठीक है। तो 1930 में कार्ल लैंडस्टीनर को नोबेल मिलता है A B O blood group की खोज के लिए। और 1930 में ही सी वी रमन जी को रमन प्रभाव की खोज के लिए नोबेल मिलता है, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। और आपसे पूछेगा लुइस पास्चर के बारे में, तो आप जानते हैं कि रेबीज का टीका किन्होंने बनाया? तो लुइस पास्चर ने बनाया। और यहाँ पे ये सवाल जो लिखेंगे बहुत इंपॉर्टेंट है, तो लिख लीजिएगा। एक तो लुइस पास्चर ने पाश्चुरीकरण का सिद्धांत दिया, तो ये आप सब जानते हैं कि पाश्चुरीकरण का सिद्धांत किसने दिया? लुइस पास्चर ने दिया, ठीक है। लेकिन इंपॉर्टेंट सवाल क्या है? तो इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पे ये बनेगा कि सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक कौन है? तो याद रखिएगा सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक किनको कहा जाता है? लुइस पास्चर को कहा जाता है, ठीक है। तो सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक कौन है? तो याद रखिएगा सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक लुइस पास्चर को कहा जाता है। हाइड्रोफोबिया का खोज किसने किया? तो हाइड्रोफोबिया रेबीज का टीका लुइस पास्चर ने बनाया। तो याद रखिएगा हाइड्रोफोबिया का खोज लुइस पास्चर, रेबीज टीका का निर्माण लुइस पास्चर ने किया, ठीक है। और सूक्ष्म विज्ञान का जनक लुइस पास्चर को कहा जाता है, किण्वन का खोज लुइस पास्चर ने किया, ठीक है, और रोगाणुवाद का प्रतिपादन लुइस पास्चर ने किया था। तो ये सब सवाल पूछेगा आपसे, आप याद रखिएगा, ठीक है, ठीक है। और आपसे पूछ सकता है, इसके अलावा आपसे पूछ सकता है कि केंद्रक का जो कोशिका में जो केंद्रक का उपस्थिति है वो किसने बताया, या केंद्रक का नाम किसने रखा, तो केंद्रक नाम जो है रॉबर्ट ब्राउन ने दिया, ठीक है। तो अगर आपसे पूछेगा कोशिका के बीच में केंद्रक होता है तो केंद्रक नाम किसने दिया, तो केंद्रक का नामांकन किसने किया, तो रॉबर्ट ब्राउन ने किया, ठीक है। तो फटाफट क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि बाकी बच्चे भी क्लास में लाइव क्लास में लाइव आ सकें और क्लास का लाभ उठा सकें और थोड़ा क्लास को भी सपोर्ट मिल सके। तो प्लीज़ फटाफट एक बार क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो याद रखिएगा केंद्रक का नाम किसने रखा, रॉबर्ट ब्राउन ने केंद्रक का नाम रखा, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। और अगर आपसे पूछेगा मलेरिया, मलेरिया के परजीवी के बारे में किसने बताया, तो आप जानते हैं कि मादा एनाफिलीज मच्छर के कारण क्या होता है, मलेरिया होता है, ये रोनाल्ड रॉस ने बताया था, ठीक है। तो मलेरिया अगर आपसे पूछेगा मलेरिया का, मलेरिया के परजीवी के बारे में किसने बताया, तो रोनाल्ड रॉस ने बताया। तो ये सवाल पूछेगा तो याद रखिएगा मलेरिया के परजीवी के बारे में रोनाल्ड रॉस ने बताया, ठीक है। तो इतना सवाल यहाँ से याद रखिएगा। रॉबर्ट कोच अगर आपसे पूछेगा तो हैजा और तपेदिक के बारे में, तो याद रखिएगा हैजा और तपेदिक के बारे में किन्होंने बताया, तो हैजा और तपेदिक यानी टीबी, यक्षमा, तपेदिक को टीबी कहा जाता है, यक्षमा कहा जाता है, ठीक है। तो हैजा और तपेदिक यानी टीबी के बारे में किन्होंने बताया, तो याद रखिएगा हैजा और टीबी के बारे में रॉबर्ट कोच ने बताया, ठीक है। तो याद रखिएगा रॉबर्ट कोच, रॉबर्ट कोच ने हैजा और तपेदिक के जीवाणु की खोज की थी, तो याद रखिएगा रॉबर्ट कोच, ठीक है, हैजा और तपेदिक के जीवाणु के बारे में बताया था। और कोशिका सिद्धांत किसने दिया था, सेल थ्योरी, तो आपको याद होगा स्लाइडन और स्वान ने सेल थ्योरी दिया था, तो याद रखिएगा स्लाइडन और स्वान ने सेल थ्योरी दिया था, याद रखेंगे। इसके अलावा पूछता है कालाजार चिकित्सा पद्धति का खोज किसने किया, यानी कालाजार बीमारी जो है इसको ठीक करने का उपाय किसने बताया, तो कालाजार बीमारी जो है उसको ठीक करने का उपाय सबसे पहले किन्होंने बताया, ये आपसे पूछेगा कालाजार का चिकित्सा, ठीक है। तो यानी कालाजार का चिकित्सा किसने सबसे पहले किया, ठीक है, तो कमेंट कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा आंसर क्या होगा। तो कालाजार चिकित्सा पद्धति का खोज किसने किया, तो यू एन ब्रह्मचारी। तो याद रखेंगे यू एन ब्रह्मचारी जी ने कालाजार रोग का क्या किया था, निपटारा किया था, यानी कालाजार बीमारी जो है उसका चिकित्सा सबसे पहली बार किया था, ये आप याद रखिएगा यू एन ब्रह्मचारी, ठीक है। इसके अलावा क्रोमोजोम शब्द किसने दिया, तो बहुत अच्छा सवाल लिखा रहे हैं, जितना सवाल लिखा रहे हैं सारा इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, ठीक है। क्रोमोजोम शब्द किसने दिया, तो अगर आपसे पूछेगा क्रोमोजोम शब्द किसने दिया, तो याद रखिएगा क्रोमोजोम शब्द का प्रतिपादन डब्ल्यू वाल्डेयर ने किया था। तो अगर आपसे पूछेगा क्रोमोजोम शब्द किसने दिया, तो याद रखिएगा क्रोमोजोम शब्द डब्ल्यू वाल्डेयर ने क्रोमोजोम शब्द दिया था, ठीक है। और डीएनए में डबल हेलिक्स मॉडल है डीएनए का, आप जानते हैं, तो डीएनए का आणविक संरचना के लिए द्विकुंडलित प्रारूप का प्रतिपादन किसने किया था? तो वाटसन और क्रिक ने डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल दिया था, ये आप याद रखेंगे। और संयुक्त सूक्ष्मदर्शी किसने बनाया था? तो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी पहली बार जेड जॉनसन और एच जॉनसन ने बनाया था, ये आप याद रखिएगा। ठीक है, तो इतना सवाल यहाँ से आपका एग्जाम में आ सकता है, तो प्लीज़ फटाफट क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिए एक बार, ताकि बाकी बच्चे भी हमसे जुड़ सकें और क्लास का लाभ उठा सकें। तो फादर ऑफ टैक्सोनॉमी किन्हें कहा जाता है? तो याद रखिएगा कैरोलस लीनियस को फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कहा जाता है। तो उम्मीद करेंगे कि क्लास आपको अच्छा लगा होगा, तो आप क्लास को लाइक और शेयर कीजिएगा। साथ ही साथ जो भी बच्चे BSA Tricky Classes पर नए हैं, आप सभी से आग्रह करेंगे कि आप BSA Tricky Classes को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ रेगुलर रहें। इसके अलावा जो भी बच्चे BSA Tricky Classes पे रेगुलर नहीं रहते हैं तो उनको कहना चाहेंगे कि आप रेगुलर रहें। और यहाँ आप देख रहे हैं कि एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ाया जाता है, तो आप यहाँ पे रेगुलर रहें और अपने पढ़ाई को एक अच्छे लेवल पे पहुँचाएँ, क्योंकि जब तक आप रेगुलर नहीं रहेंगे तब तक आपको कोई भी प्रकार का इंप्रूवमेंट नहीं मिलेगा। तो अगर आप रेगुलर रहते हैं तो आपको इंप्रूवमेंट जरूर देखने को मिलेगा। ठीक है, तो चलिए इसी के साथ आप सभी से विदा लेते हैं। तो प्लीज़ क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।